दोस्तों, Zimbabwe के खिलाफ भारतीय टीम को मिली चैंपियन बनने के एक हफ्ते के बाद करारी हार तो भड़क उठे भारतीय दिग्गज। भारतीय खिलाड़ियों को फटकार लगाते हुए दे दिया हैरान कर देने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारत और Zimbabwe के बीच खेले गए पहले टी मैच में भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा और इसके बाद भारतीय दिग्गजों का बयान सामने आया है। इस बीच सुनील गावस्कर, सचिन तेंदुलकर से लेकर वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर ने भारतीय खिलाड़ियों को फटकार लगाते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय टीम को मिली करारी हार के बाद भारतीय दिग्गजों ने क्या कहा है तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित शर्मा, shubmanGill, RuturajGaikwad में कौन है सबसे बेहतरीन बल्लेबाज और कप्तान? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और Zimbabwe के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मैच आज खेला गया, जहां पर इस मैच में युवा टीम का नेतृत्व कर रहे नए कप्तान shubmanGill ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और बल्लेबाजी करने के लिए Zimbabwe की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर भारतीय टीम ने Zimbabwe को 115 रन 9 विकेट के नुकसान पर रोक दिया। इसका पीछा करने के लिए आई भारतीय टीम 19.5 ओवर में 102 रन पर ऑल आउट हो गई और इस मैच को 13 रन से हार गई। भारतीय टीम को Zimbabwe के खिलाफ मिली हार के बाद भारतीय दिग्गजों ने भारतीय खिलाड़ियों को जमकर फटकार लगाई और अपनी भड़ास निकालते हुए बड़ा बयान जारी कर दिया है, जिसमें सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम को इस मैच में मिली हार के बाद मैं काफी ज्यादा निराश हूं। इस मैच के अंदर सभी प्रकार से भारतीय टीम की तरफ से युवा खिलाड़ियों ने खराब प्रदर्शन करके दिखाया है, वह वास्तविकता में कबूल करने योग्य बिल्कुल नहीं है। इस मैच के अंदर भारतीय टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी नहीं कर पाया। तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से RuturajGaikwad, shubmanGill सबसे ज्यादा अनुभवी खिलाड़ी मेरी नजर में है, लेकिन फिर भी दोनों खिलाड़ियों ने, दोनों बल्लेबाजों ने अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझा और काफी ज्यादा खराब बल्लेबाजी करके दिखाई। ऐसे में आज के दिन भारतीय टीम को मिली हार के बाद मैं काफी ज्यादा दुखी हूं। वहीं वीरेंद्र सहवाग ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से इस मैच के अंदर Ravi Bishnoi ने काफी ज्यादा बेहतर गेंदबाजी की है। इसके अलावा बाकी गेंदबाजों ने भी आज बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया, लेकिन भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने जिस प्रकार से खराब बल्लेबाजी करते हुए सभी का दिल तोड़ा वह वास्तव में बेहद अशोभनीय है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के लिए इस मैच के अंदर ना तो RinkuSingh ने अपने अनुभव का फायदा उठाया और ना ही भारतीय टीम के किसी भी डेब्यू करने वाले खिलाड़ी ने बेहतर प्रदर्शन किया। ऐसे में Zimbabwe की टीम के खिलाफ इस मैच में मिली हार के बाद भारतीय टीम के सभी बल्लेबाजों को अपने प्रदर्शन से काफी ज्यादा सुधार करने की आवश्यकता है। वहीं गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा है कि भारत और Zimbabwe के बीच खेले गए इस मैच में भारतीय टीम को मिली हार के बाद मैं काफी ज्यादा निराश हूं और मैं चाहता था कि हमारी टीम के युवा खिलाड़ी अगले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए अभी से तैयारी शुरू कर दे, लेकिन जिस प्रकार से भारतीय टीम के इन युवा खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया उसको देखकर मुझे काफी ज्यादा चिंता होने लगी है। तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम इस आसान से मैच के अंदर जीत दर्ज नहीं कर पाई है, फिर यह सभी खिलाड़ी बड़े मैच में कैसे प्रदर्शन करेंगे। मेरा मानना है कि भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी आगे के मैच में बेहतर प्रदर्शन करना चाहिए और भारत को सीरीज जीत कर मनोबल में बढ़ोतरी करनी चाहिए। वहीं सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम को Zimbabwe के खिलाफ इस मैच के अंदर बुरे तरीके से हार का सामना करना पड़ा है और भारतीय टीम की तरफ से इस मैच के अंदर सभी खिलाड़ियों का बेहतर प्रदर्शन करना चाहिए था, लेकिन गेंदबाजों के बेहतर प्रदर्शन करने के बाद भारतीय टीम के सभी बल्लेबाजों ने अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझा और स्कोर को काफी कम रखते हुए आक्रामक होकर घमंड में आकर बेहतर प्रदर्शन करने का प्रयास किया, जिसके चलते भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने आसानी से अपने विकेट दिए। तो इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया है, जो बताता है कि भारतीय टीम को सुधार करने की बेहद जरूरत है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में भारतीय टीम की हार का सबसे बड़ा कारण क्या रहा है? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।